Welcome back everyone. तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो आज बिग बैश लीग का मैच खेला जाएगा सिडनी सिक्सर्स और सिडनी थंडर्स के बीच, इसके बारे में, जिसको सिडनी स्मैश भी हम कह सकते हैं, क्योंकि जब भी दो सिडनी की टीमें खेलती है ना तो उसको सिडनी स्मैश कहा जाता है। और ये वाला मैच काफी तगड़ा मैच रहने वाला है। सबसे पहला पॉइंट तो ये ध्यान रखना, वीडियो के स्टार्टिंग में बता देता हूं, इस वाले मैच के अंदर तीन बड़े प्लेयर खेलने वाले हैं और ऐसे प्लेयर हैं जिन दो, जैसे तीन प्लेयर खेलेंगे ना, जिनमें से दो प्लेयरों को मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने वाला हूं। तो आप समझ सकते हो कि कितने बड़े चेंजेस रहेंगे और कितने शानदार प्लेयर आने वाले हैं। तो ध्यान से देखना वीडियो को, ठीक है। बाकी तो सारी चीजें देखेंगे ही कि कौन खेलेगा, कौन कब बैटिंग करेगा, कौन कितना इंपॉर्टेंट है, लेकिन मेन गेम ध्यान देना इन दो प्लेयरों पे जिनको मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूं। और साथ में थोड़े बहुत मैं आपको ट्रम्प कार्ड कंडीशन बताऊंगा, प्लेयर नहीं कंडीशन, क्योंकि कंडीशन के अकॉर्डिंग टीम बनती है और फिर ऑब्वियस सी बात है प्रॉफिट भी होता है। कल वाला मैच देखिए उतना कुछ खास हमारे लिए गया नहीं बीबीएल का। मैं देखिए क्लियर बोलता हूं, आपको बताऊंगा, जब मैं हारता हूं तब भी आपको बोलता हूं और जब मैं जीतता हूं तब भी आपको बताता हूं। तो कल बीबीएल का मैच मेरा बहुत खराब गया था, लेकिन आज वाले मैच में बीबीएल में शानदार मुझे रिकवरी भी करनी है और मैच भी अच्छा है। आप आराम से इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, कोई बड़ी डिफिकल्टी है नहीं। बाकी देखिए जैसे जैसे मैं चीजें समझा रहा हूं उसको ध्यान से समझना, क्योंकि वो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैच जो होगा ना वो 1:45 पे स्टार्ट होगा, जो नॉर्मली स्टार्ट होता ही है। थंडर्स और सिक्सर्स के बीच ये मैच होगा। मैच की फाइनल टीम आपको Telegram Channel पे मिलेगी। कोई भी ऐसा बंदा जो वीडियो को देख रहा हो और Telegram Channel से नहीं जुड़ा हो तो जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि इस मैच की टीम टॉस के बाद टेलीग्राम पे आने वाली है। और टेलीग्राम का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है और कमेंट बॉक्स में भी दिया हुआ है, तो जरूर ज्वाइन कर लेना जो भी वीडियो को देख रहा है। बात करते हैं हम इस मैच के बारे में। तो देखिए ये वाला जो मैच होगा ना वो सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में मतलब खेला जाएगा, जहां पे अगर मैं पिछले मैच की बात करता हूं तो यहां पे पिछला मैच खेला गया था सिडनी सिक्सर्स और मेलबोर्न स्टार्स का, ठीक है। बाकी पिछले चार मैच में आप देखोगे तो दो मैच जीती है बॉलिंग करने वाली टीम और दो मैच जीती है बैटिंग करने वाली टीम, ठीक है। बाकी एक्सपेक्ट है क्योंकि पिछला वाला मैच बॉलिंग करने वाली टीम जीती है, तो उम्मीद है कि जो भी टीम टॉस जीत के पहले बॉलिंग करती है, हालांकि देखिए सिडनी थंडर्स और सिडनी सिक्सर्स में सिक्सर्स ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, अगर सिक्सर्स की टीम पहले बॉलिंग करती है तो वो इस मैच को इजीली विन कर लेंगे, ठीक है। वो एक्सपेक्ट है कि अगर पहले बॉलिंग करती है तो इस मैच को इजीली विन कर लेंगे, लेकिन अगर वही टीम बैटिंग करती है सिक्सर्स की तब भी वो विन तो कर सकते हैं, लेकिन उस केस में डिफिकल्टी आएगी, ठीक है, क्योंकि थंडर्स के पास एक बड़ा गेम चेंजर प्लेयर आ चुका है, जो भी मैं आपको बता भी दूंगा।
बस इतना ध्यान देना, जो बॉलिंग करती है उसके विनिंग के चांस ज्यादा है, चाहे वो सिक्सर्स हो चाहे वो थंडर्स हो। एक्सपेक्टेड 170 160 का स्कोर होगा, बैलेंस विकेट है, थोड़े 10% बारिश के भी चांसेस है। सिक्सर्स की बात करता हूं तो 8 मैच खेली है टीम, 2 मैच तो इनके बारिश के कारण रद्द हो गए, 2 मैच ये टीम हारी है, 4 मैच ये टीम जीती है। थंडर्स 7 मैच खेली है लेकिन जीती केवल एक है, 5 मैच ये हारी और एक मैच इनका भी बारिश के कारण रद्द हुआ था। और अगर मैं बात करता हूं पिछले मैच की, सो गाइस देखिए पिछले मैच में टोटल जो विकेट गए वो 13 गए थे बॉलर्स के खाते में, 9 विकेट लिए पेसर्स ने और 4 विकेट लिए स्पिनर्स ने। स्पिनर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे सेकंड इनिंग के अंदर, ध्यान रख के चलना इस चीज का। स्पिनर्स इंपॉर्टेंट होंगे सेकंड इनिंग के अंदर और पेसर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे फर्स्ट इनिंग के अंदर। जो भी टीम पहले बैटिंग कर रही है उसको उसके जो प्लेयर्स हैं, पेसर्स तो होंगे ही इंपॉर्टेंट लेकिन स्पिनर्स भी होंगे, ठीक है। और जो टीम बॉलिंग कर रही है उनके पेसर्स ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, स्पिनर्स कम इंपॉर्टेंट होंगे, ध्यान रख के चलना। उसके अलावा अगर मैं बात करता हूं हेड टू हेड रिकॉर्ड की, तो 18 मैच जो है वो 16 मैच जो है सिक्सर्स की टीम जीती है और थंडर्स केवल 7 जीती है। थंडर्स कमजोर भी है सिक्सर्स से, ठीक है। टोटल 24 मैचेस हुए जिसमें एक रद्द हो गया था। अगर मैं बात करता हूं इन्वेस्टमेंट की, तो जैसे आपको पता होगा कि कल वाले मैच में भी मैंने इन्वेस्टमेंट लीग 11 पे किया था और मैं करता भी लीग 11 पे ही हूं, क्योंकि देखिए कंपटीशन कम मिलेगा, एंट्री फीस कम है और सबसे बेहतरीन एप्लीकेशन है 7+4 कॉम्बिनेशन में जो भी लोग खेलते हैं उनके लिए। जिसने भी डाउनलोड नहीं किया डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया हुआ है, बेहतरीन एप्लीकेशन है, ट्राई भी कर सकते हो आप। स्मॉल लीग के 7-4 के लिए सबसे बेस्ट ऐप है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, डाउनलोड कर लेना जिसने नहीं किया है। 2 दिन बाद यानी कि संडे के दिन आपके लिए इस मैच के लिए गिव अवे भी, मतलब जो भी बीबीएल रहा तो बीबीएल में या कोई भी मैच आया तो उसमें मोबाइल का गिव अवे भी होगा, ठीक है। लीग 11 पे जो डाउनलोड कर रखे होंगे उनको मिल जाएगा। बात करते हैं हम प्लेइंग 11 की। सबसे पहले सिक्सर्स की, तो स्टीवन स्मिथ इस मैच में आपको खेलते हुए देखने को मिलेंगे। जो 3 बड़े चेंजेस थे उसमें एक चेंज तो हो चुका है और ये ओपन करेंगे मोस्टली जॉश फिलिपी के साथ, James Vince 1 down, Moises Henriques, Jordan Silk, Jack Edward, Hayden Kerr. दूसरा बड़ा चेंज इस मैच का वो रहेगा हेडन केयर। उसके बाद आएंगे Ben Dwarshuis, Sean Abbott, Steve O'Keefe और टॉड मर्फी। ये टीम की एक्सपेक्टेड लाइनअप है बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग। बात करते हैं मेन बॉलर्स की, सो 1 2, ये 2 तो कंफर्म है कि बॉलिंग 4-4 ओवर करेंगे। बचते कितने, 8 तो हो ही गए ना, 12 ओवर। उन 12 ओवर में Hayden Kerr, Jack Edward, Steve O'Keefe और टॉड मर्फी। अगर स्पिनर्स को हेल्प होती है तो ये दोनों 8 ओवर करेंगे और ये दोनों 2-2 ओवर करेंगे। अगर स्पिनर्स को हेल्प नहीं होती है तो ये दोनों 2-2 ओवर करेंगे और ये दोनों 4-4 ओवर करेंगे। ये वही है कंडीशन वाइज जो है बॉलिंग होगी प्लेयरों की। उसके बाद हम बात करते हैं पावर प्ले और डेथ की। एडवर्ड, एबर्ट और मर्फी, ये 3 प्लेयर मिलकर पावर प्ले को फिनिश करेंगे। डेथ ओवर्स में एडवर्ड, ड्वार्शुइस और सीन एबर्ट डेथ ओवर्स में बॉलिंग करने वाले हैं। और ये बेंच के प्लेयर हैं जिसमें डैनियल ह्यूजेस और जैक्सन बर्ड चांस रखते हैं इस मैच में खेलने के। उसके बाद हम बात करते हैं प्लेयरों का रिकॉर्ड कि भाई प्लेयरों की ये जो मैच होगा ना, देखिए ये चीज मैं बता दूं आपको, ये जो मैच है ये थंडर्स के अगेंस्ट है, ठीक है।
THU। तो ये चीज तो आप ST को तो हटा देना, थंडर्स के अगेंस्ट ये मैच होगा। तो जोश फिलिपे की अगर मैं बात करता हूं तो इस BBL से पहले तो इनकी फॉर्म अच्छी थी नहीं, लेकिन BBL के अंदर बंदा बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहा है। अभी मैं आपको इनका स्कोर कार्ड भी दिखाऊंगा। ये जितने भी प्लेयरों की फॉर्म है ना, जितने भी, चाहे वो पहली इस टीम से हो चाहे वो दूसरी वाली टीम से हो, ये BBL से पहले की ध्यान रखना, ठीक है। लेकिन ये अगर बात करता हूं मैं अगेंस्ट का रिकॉर्ड, ये टोटल है जितने भी इन्होंने मैचेस खेले ना अगेंस्ट थंडर्स, वो टोटल रिकॉर्ड है ये पिछले 5 मैचेस का, ठीक है। तो 11, 10, 6, 57 और 13। फिलिपे फ्लॉप रहा है अगेंस्ट थंडर्स, केवल एक मैच में खेला है अच्छा, बाकी 4 में फ्लॉप रहा है। और अगर मैं बात करता हूं वेन्यू की, तो वेन्यू पे ठीक ठाक से परफॉर्मेंस है फिलिपे, लेकिन फिर भी इंपॉर्टेंट होगा, क्यों? क्योंकि विकेट कीपिंग करेगा, तो विकेट कीपिंग के पॉइंट जो हुए एक्स्ट्रा वो भी इन्हीं के पास आने वाले हैं। ये ओपन करेंगे मोस्टली स्टीवन स्मिथ के साथ, और स्मिथ की बात आती है तो अगेंस्ट थंडर्स इन्होंने पिछले वाले मैच में जो खेला था 125 रन का स्कोर किया था और इसी वेन्यू पे किया था। और अगर मैं बात करता हूं इस वेन्यू पे इनके रिकॉर्ड की, तो काफी अच्छा रिकॉर्ड है। देखिए स्मिथ या तो कैप्टन बना देना आप लोग, या कैप्टन नहीं तो वाइस कैप्टन बना देना आप, क्योंकि दोनों में से किसी ना किसी चॉइस में तो आपको जाना ही पड़ेगा। उसके बाद आएंगे James Vince one down. Vince की बात आती है तो अगेंस्ट थंडर्स रिकॉर्ड बंदे का बहुत सुपर्ब है और वेन्यू पे भी अच्छा रिकॉर्ड है। तीनों प्लेयरों को पिक करना है, तीनों को। मोसेस हेनरिक्स की बात आती है, मोसेस हेनरिक्स की अगर मैं बात करता हूं तो बंदे का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है और वेन्यू पे भी अच्छा है, लेकिन मोसेस हेनरिक्स केवल इंपॉर्टेंट होंगे जब ये टीम पहले बैटिंग करेगी। उसके बाद जॉर्डन सिल्क के मिनी जेल वगैरह में ट्राई करना है इनको, वेन्यू पे रिकॉर्ड अच्छा है और अगेंस्ट भी अच्छा है। देखिए मिनी जेल के लिए इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि बैटिंग डाउन करता है। जेक एडवर्ड की बात आती है तो पिछला वाला जो मैच था अगेंस्ट थंडर्स उसमें 3 विकेट लिए और बॉलिंग और वेन्यू की बात आती है तो ठीक ठाक से इनका रिकॉर्ड है। हेडन केर जो है काफी दिनों बाद मोस्ट लाइकली इस मैच में खेलते हुए देखने को मिलेंगे आपको, और ऐसा भी हो सकता है हेडन केर अगर नहीं खेलते हैं तो जैक्सन बर्ड भी खेल सकते हैं। वैसे हेडन केर के वेन्यू का रिकॉर्ड काफी मतलब ठीक ठाक है और अगेंस्ट का रिकॉर्ड भी ठीक ठाक है। बेन ड्वार्शुइस की बात आती है, बंदे ने हर मैच में विकेट लिया है अगेंस्ट सिडनी थंडर्स, और वेन्यू पे बंदे की बात आती है तो 5 विकेट है पिछले, 6 विकेट है पिछले 5 मैच में। एबट की बात करते हैं तो एबट का भी रिकॉर्ड काफी अच्छा है। देखिए इनमें स्मॉल लीग के जो मस्ट नीडेड प्लेयर अगर मैं बताऊं ना, 3 तो ये हो गए स्मिथ, विंस और फिलिपे, उसके अलावा चौथा आपके लिए रहेगा बेन ड्वार्शुइस, पांचवा सीन एबट। अगर ये टीम बैटिंग करती है तो उस केस में आप हेडन केयर को भी ले सकते हो क्योंकि बैटिंग बैकअप भी देगा। जेक एडवर्ड को तब लेना जब या तो आप सिक्सर्स को विन करवा रहे हो या मिनी जेल वगैरह खेल रहे हो। स्मॉल लीग में अब एडवर्ड के जो है ना मतलब लेने के चांस थोड़े कम हो चुके हैं क्योंकि एज ए मेन बॉलर तो खेलेगा नहीं है, क्योंकि एज ए या तो 6th या एज ए 7th number पे बॉलिंग के चांस रखेगा, ठीक है। 6 ही मान लो आप लोग, 7 तो छोड़ ही दो, 6 नंबर पे रहेगा। स्टीव कीफी और टॉड मर्फी की बात आती है, कीफी का रिकॉर्ड सुपर्ब है, शानदार रिकॉर्ड है अगेंस्ट Sydney Thunders Steve O'Keefe शानदार परफॉर्मेंस दिखाया हुआ है, 4 4 8 और यहाँ पे 11 और एक 12। पिछले 5 मैच में अगेंस्ट सिडनी थंडर्स इन्होंने 12 विकेट लिए और इसी वेन्यू पे एक बार 4 विकेट भी लिए हुए। और इस वेन्यू पे अगर आप देखोगे ना, केवल एक मैच ऐसा जिसमें ये विकेट लेस है, बाकी सब में विकेट है। मर्फी की बात आती है, हर मैच में विकेट ले इसने इस वेन्यू पे, और अगेंस्ट की बात आती है तो दो मैच में विकेट ले और एक में विकेट लेस है। और ये बेंच के प्लेयर है जिसमें जैक्सन बर्ड और डैनियल ह्यूजेस के चांस है कि ये खेल सकते हैं, लेकिन थोड़े कम है इसलिए मैंने खिलाया नहीं है। पिछले वाले मैच की अगर मैं बात करता हूं तो स्कोर कार्ड पे चलते हैं। आखिरी मैच में हाईएस्ट स्कोरर थे जेम्स विंस, 79 का इन्होंने स्कोर किया। और बॉलिंग की अगर मैं बात करता हूं तो टॉम करन, ड्वार्शिस और मर्फी इन्होंने विकेट लिए थे। टॉम करन जो इंजर्ड हो चुके हैं और यही रीजन है कि उनकी जगह पे हेडन केर इस मैच में आपको खेलते हुए देखने को मिलेंगे। अब हम बात करते हैं सेकंड टीम की, तो यहां से जो बड़ा चेंज है वो है डेविड वार्नर। डेविड वार्नर इस मैच में खेलते हुए देखने को मिलेंगे, जिनको या तो कैप्टन या वाइस कैप्टन। देखिए सिंपल है, या तो स्मिथ को कैप्टन बना दो या वार्नर को बना दो। स्मिथ ज्यादा अच्छा होगा, क्यों? क्योंकि उस टीम की बॉलिंग अच्छी है तो वार्नर के चलने के चांस कम है। इनकी बॉलिंग उतनी अच्छी नहीं है जितनी उनकी है, ये तो आपको भी मानना पड़ेगा। एबट आएगा वहां से, ड्वार्शुइस आएगा और स्टीव ओकीफी आएगा, आपने देखा ना उनका रिकॉर्ड। तो मैं तो सजेस्ट करूंगा वार्नर को या तो आप वीसी कर देना या कैप्टन अगर कर रहे हो, ना तो इसी टीम को विन करवाते हुए टीम बनाना, ठीक है। तो यहां से देखिए David Warner, Alex Hales open, फिर बेनक्रॉफ्ट, फिर Cadmore, Davis, Ross, Daniel Sams, Nathan McAndrew, Chris Green, Gurinder Sandhu और तनवीर सांगा, ये इनके 5 मेन बॉलर रहेंगे इस वाले मैच के लिए, ठीक है। और अगर मैं बात करता हूं पावर प्ले और डेथ की, तो Sandhu, Daniel and Tanveer Sangha expect है पावर प्ले में आएंगे और डेथ ओवर्स में डैनियल सम्स, लियाम एचर नहीं खेलेगा, ठीक है। लियाम एचर को आप हटा देना, मोस्ट लाइकली डैनियल सम्स से नाथन मैकेंड्रू ही डेथ में आने वाले हैं। हाँ ये जरूर है, तनवीर सांगा की अगर ओवर बचते हैं ना तो ये हैचर को हटा के आप सांगा से उम्मीद कर सकते हो कि ये भी डेथ में आ सकता है और ये बेंच के प्लेयर है जिसमें बहुत ही कम चांस है कि कोई खेलेगा। अब हम बात करते हैं प्लेयरों का रिकॉर्ड कि भाई यहाँ पे जो प्लेयर खेलेंगे मतलब थंडर्स में, उनमें कौन से प्लेयर अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए हुए against Sydney Sixers. So guys देखिए वार्नर की अगर मैं बात करता हूं तो 50 और 16 दो इनिंग इन्होंने खेली हुई है अच्छी जो अगेंस्ट सिक्सर्स है, लेकिन इस वेन्यू पे ये बंदा टोटली फ्लॉप रहा है, टोटली फ्लॉप। तो इस चीज का ध्यान देना, इसीलिए मैंने आपको बोला कि स्मिथ ज्यादा अच्छा होगा कैप्टनसी के लिए, क्योंकि वीसी तो वार्नर को बना सकते हो क्योंकि वार्नर लोगों का कैप्टन आएगा। उसके बाद बात करते हैं, वैसे ओपन एलेक्स हेल्स करेगा। हेल्स ने अगेंस्ट सिडनी सिक्सर्स अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखाया हुआ है और वेन्यू पे तो भाई सुपर, हेल्स को जरूर पिक करके चलना। और उसके अलावा बात करते हैं कैमरॉन बैनक्रॉफ्ट की, तो बैनक्रॉफ्ट की अगर मैं बात करता हूं 3 मैच में एक मैच में अच्छा परफॉर्मेंस है और वर्सेस में 5 मैच में केवल एक मैच में चलाई है। और उसके बाद कैडमोर का पहला मैच होगा दोनों जगह पे, चाहे वो वेन्यू है चाहे वो अगेंस्ट हो। ओलिवियर डेविस दोनों जगह पे टोटली फ्लॉप रहा है। रोज का सेम हाल है जो जेडन सिल्क का है, मिनी जेल वगैरह में ट्राई करके चलना। डेनियल सम्स की बात आती है, पहले अगर टीम बॉलिंग करती है तो कैप्टन बना देना, क्योंकि एज ए मतलब पांचवा, वैसे तो मेन बॉलर ही है, डेथ में आएगा और डेथ में आने का मतलब ये विकेटलेस जाएगा नहीं, तो और 4 ओवर में 2 ओवर डेथ लेके आएगा ये, और साथ में फिर बैटिंग बैकअप भी देगा क्योंकि सिक्सर्स की बॉलिंग अच्छी है, बैटिंग इनकी आएगी। तो अगर पहले बॉलिंग आती है ना, तो जैसे स्मिथ को कैप्टन कर रहे हो तो इसको वीसी कर देना, या इसको कैप्टन कर रहे हो तो उसको वीसी कर देना, आराम से बना सकते हो, कोई डिफिकल्टी नहीं है। उसके बाद क्रिस ग्रीन की बात आती है तो ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस है अगेंस्ट, और वेन्यू पे भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस है। नाथन मैकेंड्रू ने केवल 2 विकेट लिए, सिर्फ 2 विकेट अगेंस्ट, और वेन्यू पे, इसी वेन्यू पे वो 2 विकेट है। गुरिंदर सांधू की बात आती है, फ्लॉप रहे हैं अगेंस्ट सिक्सर्स और वेन्यू पे भी लगभग फ्लॉप ही है। तनवीर सांगा भी टोटली फ्लॉप तो नहीं, लेकिन उतना कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं, और वेन्यू पे इन्होंने सिर्फ एक मैच खेला है, वो उसमें विकेटलेस है। और बाकी 2 प्लेयर में जैक्स और सांगा ने मैचेस खेले हुए जो मोस्ट लाइकली खेलेंगे नहीं। अब हम बात करते हैं आखिरी मैच के स्कोर कार्ड की। तो पिछला वाला जो मैच खेला गया था उसमें हाईएस्ट स्कोरर एलेक्स हेल्स थे, और बॉलिंग अटैक की बात आती है, नाथन ने 2 विकेट लिए, ग्रीन ने 1, और बाकी जो बॉलर्स थे वो विकेटलेस रहे थे। उसके बाद हम बात करते हैं प्लेयर्स बैटल की। स्मिथ का बैटल आपको देखने को मिलेगा तनवीर सांगा से, और वहीं पे डेनियल सम्स से भी, ध्यान रखना, ठीक है। डेनियल उजेस अगर खेलता है तो क्रिस ग्रीन से आपको बैटल देखने को मिलेगा। मॉसेस हेनरिक्स का डेनियल सम्स से, डेविड वार्नर का टोड मर्फी से, उसका रीजन आपको समझ में आ गया होगा कि ये लेफ्ट हैंडेड है और वो ऑफ स्पिनर है। उसके बाद एलेक्स हेल्स का स्टीव ओकीफी से, ये राइट हैंडेड है और वो लेग स्पिनर है। उसके बाद टॉम खोलर कैडमोर का बेन ड्वार्शुइस से। ये कुछ बैटल्स है जिसको ध्यान में रख के आप या तो स्मॉल लीग में चेंजेस कर सकते हो या मिनी जीएल में इनको ध्यान में रख के टीम बना सकते हो। अब हम बात करते हैं टीम की। तो मेरी फाइनल टीम Telegram चैनल पे मिलेगी, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया है, कमेंट बॉक्स में भी दिया हुआ है, जरूर ज्वाइन कर लेना जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं हमारी टीम की जो मैं इस मैच के लिए स्मॉल लीग में यूज करने वाला हूं। सो गाइस देखिए ध्यान रखना, जो इस मैच में इन्वेस्टमेंट होगा वो मेरा केवल लीग 11 पे होगा। ड्रीम 11 पे अगर आप ये सेम टीम लगा के हारते हो तो यहाँ पे आके कमेंट मत करना कि यार आपने हरवा दिया, ठीक है। सबसे पहले विकेट कीपिंग में बैनक्रॉफ्ट एक अच्छा ऑप्शन है, लेकिन वेन्यू पे भी बैनक्रॉफ्ट फ्लॉप है और अगेंस्ट भी, तो मैंने पिक किया हुआ है जोश फिलिपे को। बैटिंग में आप आओगे जेम्स विंस, एलेक्स हेल्स, उसके अलावा स्टीव स्मिथ एंड वहीं पे डेविड वार्नर। 4 मैंने बैट्समैन को लिया हुआ है। हेल्स को अगर आप चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन हेल्स का रिकॉर्ड दोनों जगह बेहतरीन है। ऑलराउंडर सेक्शन में डेनियल सम्स कंफर्म पिक करके चलना। उसके अलावा देखिए जेक एडवर्ड, मोसेस हेनरिक्स और क्रिस ग्रीन, ये 3 अनदर ऑप्शन है जिनको अगर आप चाहो तो ले सकते हो। बॉलिंग में आप आओगे बेन ड्वार्शुइस, नाथन मैकेंड्रू जो बैटिंग बैकअप भी देगा और डेथ में भी आएगा क्योंकि पांचवें मेन बॉलर में डेथ में ही आएगा। उसके बाद सीन एबर्ट और स्टीव ओकीफी को मैं ले रहा हूं क्योंकि इनका रिकॉर्ड बहुत सॉलिड है। अब जो पांचवा प्लेयर है ना वो कैसे लेना है, अगर ये टीम पहले बॉलिंग करती है तनवीर सांगा की, मतलब सिडनी थंडर्स की, तो पांचवा बॉलर ले लेना सिडनी थंडर्स की तरफ से तनवीर सांगा।
बॉलिंग करती है तो, और अगर मान लो ये बैटिंग करती है तो उस केस में आप कैमरॉन बैनक्रॉफ्ट के साथ जा सकते हो, कोई बड़ी डिफिकल्टी है नहीं, ले सकते हो, मतलब ऐसे डिफिकल्टी नहीं आएगी। फिलहाल के लिए ये मेरी डेमो टीम है। कैप्टन वाइस कैप्टन देखिए, देखा जाए ना तो सबसे बेस्ट चॉइस स्मिथ और वार्नर है और इसमें कोई डाउट भी नहीं है। लेकिन अदर साइड में अगर आप देखोगे तो डैनियल सम्स और उसके अलावा एलेक्स हेल्स, ये अदर ऑप्शन है जिनको आप बना सकते हो। मैं खुद बना सकता हूं डैनियल सम्स को अगर पहले बॉलिंग आती है टीम की तो ठीक है, बैटिंग आई तो फिर मैं नहीं बनाऊंगा। फिलहाल मेरा कैप्टन स्मिथ और वाइस कैप्टन वार्नर है और बाकी जो भी चेंजेस होंगे मैं Telegram पे उस चेंज का आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। Telegram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है, जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।